बच्चों, हम जो पढ़ाई कर रहे हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट है, because हम प्रकृति के बेहद नज़दीक जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारी जो पोएम्स हैं वो हमें नेचर के बहुत करीब लाती हैं। इससे पहले जो हमने पोएम की थी वो भी आपने देखा कि हमें नेचर से बहुत जुड़ाव महसूस हो रहा था। Same here in this poem. आज हम जो हमारा प्रो सेक्शन Poetry का सेक्शन है उसमें For Elkana का पार्ट सेकंड करेंगे, जिसमें हम आज क्या करेंगे बच्चों, स्टेंजा एक्सप्लेनेशन। For Elkana की हम अगर बात करें तो हमें पता है कि For Elkana जो है वो निसीम इज़ीकल सर के द्वारा लिखी गई है। एक बार हम हमारे फर्स्ट पार्ट को रिकॉल करते हैं बच्चों, हम पोएट के बारे में बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि निसीम इज़ीकल सर का बर्थ 1924 में मुंबई इंडिया में हुआ था। उस वक्त जो है हमारा इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल की लाइफ से गुजर रहा था, उस दौर से गुजर रहा था। और ये जो निसीम इज़ीकल सर हैं, इन्होंने अपनी तरफ से अपनी जो स्टडीज़ है पहले विलियम कॉलेज मुंबई में की और बाद में इनकी फर्दर स्टडीज़ लंदन में हुई। इन्होंने मुंबई यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाते हुए ही बहुत सारे पोएम्स लिखी और साथ में ही कुछ एक प्लेस भी इन्होंने लिखे हैं। अगर हम बात करें पोस्ट कॉलोनियल पोएट्स की तो निसीम इज़ीकल सर का नाम सबसे प्रमुखता से लिया जाता है, क्योंकि इन्होंने हिन-, जो इंडियन Poetry है उसको English में लिखने का बहुत ही बखूबी काम किया है। अवार्ड्स की हम बात करें तो हम क्या देखते हैं, सबसे पहला अवार्ड तो ये है इनका कि इनको यूके और यूएसए में लेक्चरार के रूप में टाइम टू टाइम पढ़ाने के लिए बुलाया जाता था। और अगर हम अवार्ड्स में ऑनरेरी अवार्ड्स की बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं, हमारा इंडिया का जो फेमस है पद्मश्री अवार्ड, पद्मश्री अवार्ड से निसीम इज़ीकल सर जो है वो सम्मानित हैं। बट हम कह सकते हैं इनकी जो यात्रा है, अंतिम यात्रा का जो पड़ाव है वो 2004 नाइन, नाइन्थ जनवरी को फिनिश हो गया था। It means 9 जनवरी 2004 में ये मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। परंतु बच्चों, हम सबसे बड़ी चीज़ एक ही कहेंगे कि इन्होंने जो है हमारी इंडियन जो Poetry है उसको English में भले ही लिखा, बट इनकी जो सिंप्लिसिटी है, इनका जो बात रखने का तरीका है, इंडियन एनवायरनमेंट को उठा के अपनी बात रखते हैं, ये, ये हम सब के लिए बहुत ही सुखद और सुलभ है। हमने बच्चों समरी भी पढ़ी थी इस पोएम की। हमने आपको बताया था बच्चों कि इस पोएम में तीन मेन कैरेक्टर्स हैं। फर्स्ट जो कैरेक्टर है वह है हस्बैंड, अगर हम सेकंड कैरेक्टर की बात करते हैं बच्चों, तो हम क्या देखते हैं, जो हमारा सेकंड कैरेक्टर है वह है wife. It mean husband wife and उनका एक सिक्स सेवन ईयर्स का जो सन होता है उसकी, ये तीन कैरेक्टर्स की हम इस पोएम में पूरे में बात करते हैं। हम क्या देखते हैं कि हस्बैंड वाइफ जो है अप्रैल की एक सुखद शाम को घर के बाहर बैठना पसंद करते हैं और वहाँ पे बैठ के थोड़ी देर शांति के बाद में ही पत्नी शुरू हो जाती है कि देखिए ये जो विंडो है ये इसका कांच टूट गया है। पति को पता होता है कि आगे क्या आंसर आने वाला है, बट वो कीप साइलेंट मोड पे रहते हैं और वह कुछ भी नहीं बोलते हैं। बट जो वाइफ है वो चैटिंग करती रहती हैं, बोलती रहती हैं चैटिंग बॉक्स की तरह। बट हम क्या देखते हैं, बहुत ही सुलझी हुई पत्नी है वो, वो अपने घर को चलाना बहुत बखूबी जानती है, वो इधर उधर की गॉसिपिंग भी करती है, बट तभी वो उन दोनों के बातों में इंटरफेयर होता है। क्या इंटरफेयर होता है, उनका जो six years seven years old जो उनका सन होता है वह उनके पास में ही गार्डन में खेल रहा होता है और वह बच्चा जस्ट आके अपनी मदर को कहता है कि मम्मा मुझे भूख लगी है। मम्मा रिफ्यूज़ करती है, मम्मा कहती है it's okay, पाँच दस मिनट रुकिए आप। और अपने हस्बैंड की तरफ देखते हैं, वो सोचती हैं कि मेरे जो हस्बैंड है वो बेटे को मना लेंगे और मैं थोड़ी देर और शाम का लुत्फ उठा के बाहर गार्डन में बैठी रहूँगी। बट वो क्या देखती हैं, उनके जो पति महोदय हैं वो दूसरी न-, तरफ अपनी नज़र घुमा के खड़े हो जाते हैं, बैठ जाते हैं, इधर उधर देखने लग जाते हैं। तब बच्चे का आर्ग्यूमेंट देखिए, बच्चा आर्ग्यूमेंट देता है, मदर फाइव मिनट्स बाद तो मेरी भूख ही ख़त्म हो जाएगी, मुझे भूख ही नहीं लगेगी। तब जो फादर है वो बच्चे की लॉजिक से बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं। सेम मदर भी बहुत इम्प्रेस होती है, मदर को तो अपने बेटे की मासूमियत पे हंसी ही आ जाती है और इस तरह से हंसी मजाक करते हुए वो तीनों जन अपने घर के अंदर चले जाते हैं। तो ये हमने फर्स्ट पार्ट में कंटिन्यू किया था। इस पोएम को म्यूजिकल वे में लिखा गया है, रिदम बहुत अच्छी है इसकी, याद आ रहा होगा। तो आप आज आपकी ड्यूटी क्या है बच्चों, अपने बुक्स को ओपन करें। स्टेंजा एक्सप्लेनेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। स्टेंजा एक्सप्लेनेशंस को वन बाय वन हम यहाँ कंटिन्यू करेंगे और आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप भी अपनी बुक्स में जो हार्ड मीनिंग्स है उनको टिक करते जाएंगे और मेरे साथ साथ रीड आउट करते रहेंगे। So ready with me.
We are taking here our first stanza of this poem Elkana. देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग देखिए, the warm April evening, अप्रैल महीने की बहुत ही अच्छी शाम थी। Tempts us to the bridges, tempts, tempts means charm, it means हमें अपनी तरफ प्रलोभित करती है, आकर्षित करती है। ब्रिजेस का अगर हम बात करें बच्चों तो ब्रिजेस का मतलब है स्लो मूविंग विंड। आपको पता है अप्रैल के महीने में जो शामें होती हैं वो थोड़ा सा शाम को टाइम गर्म हवाएँ कम चलती है और सुखद हल्की हल्की जो हवाएँ हैं, धीमी चाल से बहने वाली जो हवाएँ हैं, वह हम सबको बाहर की ठंडी ठंडी शाम में बैठने को आकर्षित करती हैं। Sauntering across the lawn, sauntering, sauntering means moving slowly, चहल कदमी करना। Lawn, lawn means it means grassy field. आप देखिए कि अमूमन लोग क्या करते हैं, अपने घर के बाहर थोड़ी सी खुली जगह रखते हैं और उस खुली जगह पे ग्रीनरी, पेड़ पौधों के साथ घास भी उगा के रखते हैं, ताकि जो हमें कह सकते हैं ना हम कि हरियाली हम सब के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। हमें ऑक्सीजन तो देती है, हमारी आँखों को, हमारे शरीर को, हमारे हर अंग को वह अपनी तरफ से इम्पोर्टेंट चीज़ें प्रदान करती रहती हैं। और सबसे बड़ी बात होती है सुखद होना। हरियाली हम सब के लिए बहुत ही सुखद है। तो सेम यहाँ पे टेम्प्ट्स टू द ब्रिजेस, हमें प्रलोभित कर रही थी ठंडी ठंडी जो हवाएँ हैं वह। सॉन्टरिंग अक्रॉस द लॉन, और हम लॉन के उधर चहल कदमी करने के लिए लालायित थे, जो ग्रीनरी है वहाँ जाने के लिए हम लालायित थे। We drag out chairs down, we drag out, यहाँ पे वी कौन है, हस्बैंड और वाइफ, दोनों ने अपनी चेयर्स ली और ड्रैग करना, ड्रैग करना मीन्स पुल करना, अपनी चेयर्स को पुल करके वो लॉन में लेकर आ गए हैं। The stone steps and plant them there, और हम कह सकते हैं कि वो लोग आके वहाँ पे इधर उधर बैठ रहे हैं, उसके बजाय वो खुद अपनी चेयर्स अंदर से लेके आए हैं और उन चेयर्स पे बैठने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ एक स्टोन्स को एक यहाँ पे हम कह सकते हैं कि बात करने का, बात को बढ़ाने का एक ज़रिया है, और यहाँ पे अपनी बात को प्रमुखता से रखना भी इनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पोएट निसीम इज़ीकियल सर ने इसे ही कंटिन्यू किया है। सेकंड स्टेंजा में देखिए, Unevenly to sit और रेदर स्प्रॉल। अनइवनली इट मीन्स ऊंचे नीचे तरीके से, अनइवनली ऊंचे न-, नीचे तरीके से। रेदर, रेदर का बच्चों मतलब होता है यहाँ पे to some extent. Sprawl, sprawl means to sit with arms and legs spread. अगर हम अपनी भाषा में बताएं बच्चों तो यहाँ पे अनइवनली टू सिट और रेदर स्प्रॉल, यहाँ पे पोएट जो है वह यह कहना चाहते हैं कि जो पति पत्नी हैं वो चेयर ले जाते हैं लॉन के अंदर और वहाँ पर कुर्सियों पर पसर कर, सीट्स पे पसर कर बैठ जाते हैं। आपको पता अपने हाथ पांव ढीले छोड़कर अपन कई बार सीट्स पे, चेयर्स पे बैठते हैं, तो उसी कंडीशन का यहाँ पे पोएट ने वर्णन किया है। In silence till the words begins to come, एकदम शांति थी, कहीं पे भी शब्दों का आदान प्रदान नहीं हो रहा था, लेकिन कौन शुरुआत करता है आपको फर्स्ट पार्ट में भी समझ में आ गया होगा बच्चों। अब यहाँ स्टेंजा में इस चीज़ को हम क्लियर करते हैं। My wife as is her way, मेरी पत्नी जैसा कि उनकी आदत में शुमार है। Surveys the scene comment, survey, survey it means looks carefully, इधर उधर देखते हैं ना, हम बाहर बैठे होते हैं, बाहर बैठ के कभी घर की तरफ देखते हैं, कभी बाहर की तरफ देखते हैं। तो पत्नी महोदय के बारे में बात की जा रही है कि जो मेरी पत्नी है वो सर्वे कर रही थी इधर उधर, जो अलग-अलग सीन थे, दृश्य थे, उनको देख रही थी। और comments, comments means says what she feels, टिप्पणियां भी बराबर करती जा रही थी। सबसे बड़ी टिप्पणी उन्होंने पत्नी ने किसके ऊपर की? ऑन अ ब्रोकन विंडो पेन, एक कांच की जो खिड़की होती है वह टूटी हुई थी और उस कांच का टूटना ही, ब्रोकन होना, टूटना ही पति पत्नी के वार्तालाप को कंटिन्यू कर रहा है। यहाँ पे स्टेंजा थर्ड में इसको देखिए, सजेस्ट थिंग और टू, पत्नी क्या कह रही है, मुझे कुछ ऐसा एडवाइस दीजिए, और वो खुद भी एडवाइस देती रहती हैं, खुद भी सलाह देती रहती हैं। That every husband in the neighbourhood knows exactly how to do. Neighbourhood, neighbourhood means हमारे जो पड़ोसी होते हैं, पड़ोस वाले घरों के जो हस्बैंड्स हैं उनके बारे में चैटिंग हो रही है यहाँ पे। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली मीन्स अप्रोप्रिएटली।
यहाँ पे पत्नी अपने पति से कहती हैं, पहले ब्रोकन विंडो की बात की उन्होंने, मिरर की जो ब्रोकन विंडो है उसके मिरर की बात की, देन आफ्टर क्या बात हो रही है यहाँ पे, वो सजेस्ट कर रही हैं कि ऐसी एक दो चीज़ें तो बताओ that every husband in the neighbourhood knows exactly how to do. क्या पड़ोस वाले हर पति को पता होता है कि उसे क्या काम करना है, कैसे करना है। इट मीन्स वो इनडायरेक्टली अपने हस्बैंड के ऊपर इन सब चीज़ों को कहकर पॉइंट आउट करना चाहती हैं। Except of course the man she loves. और पति क्या महसूस करते हैं कि सिर्फ अपने पति के बारे में नहीं जानती ये, अपने पति की फीलिंग्स को नहीं जानती, दूसरे के पति क्या काम करते हैं, दूसरे के पति अभी एक आध टूटा हुआ होता तो थोड़ी सी देर में ठीक कर देते, परंतु क्या आप कर रहे हैं क्या? तो ये जो इनके बीच में कन्वर्सेशन होता है यह कंटिन्यू रहता है। Who happen to be me, तो ये क्या यहाँ पे बात है कि एक्सेप्ट ऑफ कोर्स का पहले मैं आपको मीनिंग बताऊं बच्चों, leaving aside, except means leaving aside, सिवाय पति को छोड़कर, सिवाय पति को छोड़कर सारी चीज़ें पत्नी को पता है, पड़ोसी का पता है। Of course it means reality में क्या ऐसा होता है, बट बातें करना कहीं ना कहीं पत्नी की आदत थी और पति उस चीज़ को अच्छे से महसूस करते थे। सी स्टेंजा फोर्थ कंटिन्यू है यहाँ पे बच्चों। स्टेंजा फोर्थ में जो पोएट है वो अपनी बात को रख रहे हैं, कैसे रख रहे हैं देखिए, unwilling to dispute, unwilling to dispute, unwilling, unwilling not desiring anything, अनिच्छुक तरीके से, कोई मन में नहीं था कि कुछ बोलूं कुछ करूं। डिस्प्यूट इट मीन्स वाद विवाद से बचना। पत्नी वाद विवाद करने के लिए तैयार थी। देखिए पड़ोस वाले हस्बैंड्स जो हैं उनको इतने सब चीज़ों का पता है, वो इतने सब काम करते हैं, बट क्या आप ये सब चीज़ें कर रहे हैं क्या? तो ये यहाँ पे कंटिन्यू था। पति जो है वो कहीं ना कहीं बिल्कुल भी इच्छित नहीं थे कि वो अपनी पत्नी से वाद विवाद करें। The obvious fact, obvious fact क्या था? इजीली सबको दिख रहा था कि एक्चुअल में क्या है। पति को भी पता था कांच टूटा, टूटा हुआ है, पत्नी को भी पता था कांच टूटा हुआ है। That she is always right. परंतु पति की क्या हैबिट थी? हर बार की तरह वो क्या कहते थे कि आप सही हैं, मैं गलत हूँ। क्यों? क्योंकि वो बात को ख़त्म करना चाहते थे, तो वो अपनी पत्नी को यही बात कहते थे, I turn towards the more, और मैं दूसरी चीज़ों की तरफ देखने लग जाता हूँ। कौन लग जाता है? यहाँ इस पोएम में जो हस्बैंड है वह दूसरी चीज़ों की तरफ देखने लग जाते हैं। Attractive views that opens up, और attractive, attractive means beautiful to look up, तो बहुत अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर चीज़ें उसको वहाँ पे दिखाई दे रही थी। Behind my eyes and shuts her out.
मेरी आँखों के पीछे। तो यहाँ पे हम बात कर सकते हैं बच्चों कि पत्नी जो है वो देख रही हैं कि पति कुछ भी बातचीत नहीं कर रहे हैं, कुछ भी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन पति को भी पता होता है कि मेरी जो पत्नी है वो देख रही हैं मुझे, बट उन्होंने अपना मुंह बिल्कुल बंद कर रखा था। स्टेंजा 5 जो है वो थोड़ा सा और एग्रेसिव मूड में हम सबके सामने आ रहा है। देखिए यहाँ पे, her voice crawls up and down the lawn. उनकी जो आवाज़ थी, crawls up, crawls up means moves forward slowly, धीरे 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 जो मेरी पत्नी की आवाज़ है वह बढ़ रही थी। एंड डाउन द लॉन, और मैं क्या देख रहा था कि मैं अपनी तरफ से नीचे लॉन में देख रहा था। क्या देख रहा था? Our son who is 7, हमारा बेटा जो उस वक्त कितने साल का था? 7 इयर्स का था। कितने साल का था? 7 इयर्स का था। Hears it and it reminds him of something. वो हम दोनों की वार्तालाप सुन रहा था और तभी उसको, बच्चे को कोई चीज़ रिमाइंड होती है, याद आती है। Remind, remind means make him to be remember something. He stands before us. और जैसे ही कोई चीज़ याद आती है, बच्चा पेरेंट्स के पास में आता है और क्या कह रहा है देखिए, his small legs well apart. पिता अपने बच्चे को देख रहे हैं कि बच्चे के जो छोटे-छोटे पाँव हैं वो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। Crescent moon like chin uplifted, और अपने बच्चे की सुंदरता का वर्णन करते हुए पिता कहते हैं crescent, crescent means a curved shape pointed at both ends. जो चिन है वो कर्व शेप लिया हुआ है और ऐसे लग रहा है कि बोथ एंड फिनिश हो रहे हैं। इट मीन्स चिन बहुत ही अच्छे तरीके से उसने अपने बच्चे की चिन का यहाँ पे वर्णन किया है। आईज हार्ड एंड कोल्ड, आंखें जो बच्चे की है वो बहुत ही हार्ड है और कोल्ड है। इट मीन्स आईज का, चिन का, फेस का वो वर्णन कर रहे हैं। टू स्पीक हिज ट्रुथ, बच्चा जो है अपनी बात कर रहा है, अपनी बात रख रहा है। और देखिए in masterly determination, determination it means बच्चे ने कुछ दृढ़ निश्चय कर रखा होता है और उस दृढ़ निश्चय के आधार पर बच्चा उनके पास आके खड़ा होता है और क्या कहता है, mummy I want my dinner now. Mother मुझे तो अभी की अभी खाना चाहिए। रात का जो खाना डिनर है वह बच्चा मांग रहा है अपनी मदर से। तो बच्चों क्या उनकी मदर फुलफिल कर रही हैं क्या? क्या मदर की इच्छा है कि वो अभी अंदर जाए और अंदर घर के अंदर जाके खाना बनाए?
नेक्स्ट स्टेंजा पढ़िए मेरे साथ में, तब हम इस चीज़ को ज़्यादा अच्छे से फील करेंगे बच्चों। बच्चों जब हम स्टेंजा सिक्स करते हैं तो हम क्या देखते हैं, हस्बैंड और वाइफ की बॉन्डिंग के बारे में बात की जा रही है इजिकल सर के द्वारा। और निसिम इजिकल सर एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग, हस्बैंड और वाइफ के बीच में ऐसी अंडरस्टैंडिंग की बात करते हैं जो कुछ नहीं होते हुए भी बहुत कुछ होती है। देखिए यहाँ पे wife and husband in unusual rapport. Unusual, unusual means not normal, बिल्कुल भी सामान्य नहीं। And rapport, rapport means friendly relationship. इन दोनों हस्बैंड और वाइफ के बीच में एक ऐसी रिलेशनशिप बन जाती है जिनको हम पति पत्नी तो कहते ही हैं, साथ में हम क्या कहते हैं, एक सौहार्दपूर्ण माहौल में वो रहने लग जाते हैं। दोनों के बीच में अगर डिस्प्यूट भी होते हैं तो भी वहाँ पे माहौल जो है वो बहुत ही कूल एंड काम की तरह रखते हैं। See in the next line, state one unspoken thought. State, state means कहते हैं या स्पीक, और unspoken, unspoken means not through words. कई बार बिना कुछ बोले चाले वो एक दूसरे की भावनाओं को समझ जाते हैं, एक दूसरे के बारे में जो उनके काम होते हैं कर देते हैं, एक दूसरे के लिए केयरिंग रूप में वो समर्पित रहते हैं। और बच्चों के प्रति उनका क्या रुख होता है देखिए, चिल्ड्रन मस्ट बी डिसिप्लिन्ड। बच्चों को डिसिप्लिन में रहना चाहिए। डिसिप्लिन आप सबको पता है, रिमेनिंग इन रूल्स, रूल्स के अंतर्गत ही बच्चों को रहना चाहिए। अनुशासित रहेंगे तो आगे भी अनुशासित जीवन ही अपनाएंगे। देखिए यहाँ पे she looks at me, I look away. यहाँ पे शी किसके लिए आया है? यहाँ पे शी आया है बच्चों वाइफ के लिए, और ये जो आई आया है यहाँ पे मी और आई अगर हम कहें तो ये आया है हस्बैंड के लिए। She looks at me, पत्नी ने मेरी तरफ देखा। I look away, मैंने क्या किया, मैं दूसरी तरफ देखने लग गया। इसके पीछे रीजन क्या था? जो बच्चा है वो डिमांड कर रहा था डिनर की, और जो मदर है वो क्या कहती हैं, अभी टाइम नहीं हुआ है, नॉट दिस टाइम. और वो यह कह के अपने, अ, हस्बैंड की तरफ देखती है। क्यों देखती है? ताकि उनको यूँ लगता है बच्चों कि हस्बैंड भी रिएक्ट करें, हस्बैंड बच्चे को समझाएं कि यस आपकी मम्मा सही कह रही हैं, ये टाइम नहीं है। बट हस्बैंड क्या करते हैं, वह दूसरी तरफ देखने लग जाते हैं।
The son is waiting, जो बेटा है वो इंतज़ार कर रहा है किस चीज़ का? डिनर का। कौन बनाता है डिनर बच्चों? डिनर मदर बना रही हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, the son is waiting in another second, दूसरे ही क्षण क्या होता है, he will repeat himself. Repeat का मतलब होता है उसी बात को उन्होंने वापस कहा। किस बात को? कि मैं भूखा हूँ और मुझे खाना चाहिए। तो इसी बात को बच्चे के द्वारा रिपीट किया गया। Wife wags finger, wags, wags means shaking, हिलाना। जो पत्नी है वो क्या करती हैं और बच्चे की माँ है वो क्या करती हैं, वो अपनी फिंगर को शेक कर रही हैं। शेक मीन्स हिलाना, मूवमेंट देना। Firmly delivers verdict, delivers means recites and verdict means decision. वह अपना एक फर्म डिसीजन देती हैं। कौन देती हैं? बच्चे की माँ जो है वो बच्चे के लिए जब वो देखती हैं कि मेरे हस्बैंड तो कुछ भी नहीं कह रहे हैं, मैंने कहा बच्चे डिसिप्लिन में रहने चाहिए, तब भी मेरे हस्बैंड ने कुछ भी आंसर नहीं दिया, बच्चे के प्रति उन्होंने कोई बात नहीं की और वो दूसरी तरफ देखने लग गए। और बच्चे ने जब दोबारा खाना मांगा तो मदर ने क्या किया, वैक किया अपनी फिंगर को और एक फर्म डिसीजन उन्होंने सुनाया। क्या? वेट, इंतज़ार करो बेटा, अभी खाने का टाइम नहीं हुआ है। In five minutes I will serve you dinner. पाँच मिनट रुक जाइए, पाँच मिनट में मैं आपको डिनर सर्व कर दूंगी। तो यहाँ पे सर्व, सर्व का मतलब होता है खाना परोसना जिसे हम कहते हैं। तो माँ अपने बच्चे को कह रही है आप पाँच मिनट रुकिए बच्चा, अभी पाँच मिनट के बाद में मैं डिनर तैयार करके आपको दे दूंगी। बच्चों, क्या बच्चा रुकता भी है क्या? I think सात साल का बच्चा है तो थोड़ा सा उसके अंदर अभी वो समझ नहीं है कि मुझे क्या सही है और क्या गलत है। तो आप बताइए, आपको क्या लगता है बच्चों की क्या वह रुक पा रहे हैं क्या? I think no. Yes, हम इसको रीड आउट भी कर लेते हैं तो हमें ज़्यादा इजीली समझ में आ जाएगा कि बच्चे का माँ ने जब कहा वेट फॉर फाइव मिनट्स, बच्चे का क्या रिएक्शन होता है। See and read in this stanza eighth. No says the little one, जो सात साल का लड़का है वो क्या कहता है, नहीं, और उसके पीछे वह रीजन भी दे रहा है। क्या दे रहा है? Not in five minutes now, पाँच मिनट में नहीं मम्मा, मुझे तो अभी के अभी चाहिए। I am hungry, मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे अभी के अभी डिनर चाहिए। अगेन देखिए, it occurs to me the boy is like his father. Occur, occur means comes into mind. जो माँ है उसके दिमाग में क्या आता है कि जो बच्चा है वो बिल्कुल अपने फादर के ऊपर गया है, बिल्कुल फादर की तरह ही वो ट्रीट कर रहा है कि नहीं कोई चीज़ चाहिए तो वो चाहिए ही चाहिए।
I love him as I love myself. लेकिन मदर मदर होती हैं और वो क्या कहती हैं, मैं उसे बहुत प्यार करती हूँ जैसे कि मैं अपने आप को प्यार करती हूँ। और आपने देखा होगा बच्चों, ये हर घर की कहानी है। जो मदर है वो कितनी बीमार हैं, जो मदर है वो कोई भी काम कर रही होती है और बच्चे ने कह दिया मम्मा I am feeling hungry, तो वो सारे कामों को साइड में रख के बच्चे की मनचाही मुराद को, it means खाना बनाना शुरू कर देती हैं। लेकिन यहाँ पे अगेन क्या हो रहा है, माँ जो है वो थोड़ी देर बाहर जो शाम का समय है उसका लुत्फ उठाना चाहती हैं और वो क्या कहती हैं, वेट डार्लिंग वेट, बेटा थोड़ी देर रुक जाओ, थोड़ी सी देर की तो बात कह रही हूँ मैं। मम्मी क्या कहती है, मम्मा से वेट फॉर फाइव मिनट्स, पाँच मिनट रुको बच्चा, पाँच मिनट में आपको हम खाना बना के दे देंगे। खाना बनता है या उससे पहले बेटे का आर्ग्यूमेंट आ जाता है बच्चों। यस, आप अपने ऊपर लेके फील करिए इस चीज़ को, आपको क्या लगता है, आप अगर ये इस बच्चे की जगह होते तो आप क्या फील करते। It's okay, I know you are in eleventh class, not a little one. अभी आपको अपना पेशेंस पावर अपना शो करना आ गया है, बट सेवन इयर्स का बच्चा जो है वो पेशेंस नहीं रख पाता है। बच्चा क्या कहता है, but I am hungry now, मम्मा मैं तो अभी भूखा हूँ ना, मुझे तो अभी खाना चाहिए। Declaims the little bastard in five minutes. Declaims, declaims means speaks, और बास्टर्ड जो बच्चा होता है उसके लिए यूज किया जाता है। तो वो फिर कहती है अरे पाँच मिनट, पाँच मिनट तो बहुत ज़्यादा है, I won't be hungry any more, पाँच मिनट के बाद तो मेरी भूख ही ख़त्म हो जाएगी, मुझे बिल्कुल भी भूख ही नहीं लगेगी। बच्चे की शरारतें कहें या बच्चे की मासूमियत कहें, बच्चा क्या कहता है, पाँच मिनट बाद में मम्मा भूख मर जाएगी, खाना देना है तो आप तो अभी मुझे खाना दीजिए। This argument appeals to me, जो लड़का होता है उसके जो फादर होते हैं उससे रिलेटेड लाइंस है बेटा ये लोग, उससे रिलेटेड लाइंस हैं। और फादर क्या कहते हैं कि बच्चे ने जब ये कहा ना कि पाँच मिनट बाद में तो मेरी भूख ही फिनिश हो जाएगी, तो ये चीज़ फादर को बहुत ही अच्छी लगती है। और वो क्या कहते हैं, such a logical deserves his dinner straight away. ये जो लॉजिक दिया गया है, a person skilled in logic, अपनी बात को तर्क से मनवाना। सात साल का बच्चा अपनी बात को तर्क से मनवा रहा है। डिजर्व, तो जो बात मनवाने में माहिर है तो उसको क्या डिजर्व तो करता ही है वो। Is entitled to be a worthy of, और वह इस चीज़ का अनटाइटल हो जाता है, योग्य हो जाता है किसका? His dinner straight away. Straight away it means immediately. Father क्या कहते हैं अपने बेटे के लिए कि बेटे ने खाने के लिए बहुत अच्छा तर्क दिया है और इस तर्क का तो यही फैसला है कि बच्चे को तुरंत प्रभाव से खाना मिल जाना चाहिए और अब उसकी मदर को बिल्कुल भी लेट नहीं करनी चाहिए। स्टेंजा जो टेंथ है, लास्ट स्टेंजा इस पोएम का, उसे हम यहाँ पे कवर अप कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मदर हैं, क्या वो पिघल पाती हैं, नहीं पिघल पाती हैं, उसके बारे में हम पढ़ते हैं यहाँ पे। माय वाइफ्स डिलाइटफुल लाफ्टर, मेरी जो पत्नी है वो क्या कर रही हैं, delightful, it means highly pleasing, बहुत ही ज़्यादा मेरी पत्नी को इस बात से आनंद आया। किस बात से? जब बच्चा कहता है कि पाँच मिनट में मेरी तो भूख ही फिनिश हो जाएगी और जो मेरी पत्नी है वह हंसने लग जाती हैं, लाफिंग करने लग जाती हैं। Hold the three of us together, और हम तीनों क्या करते हैं, एक दूसरे को पकड़ लेते हैं। टुगेदर इट मीन्स साथ मिलकर, टुगेदर, टुगेदर में साथ मिलकर। We rise and go into the house, हम तीनों खड़े हो जाते हैं और घर के अंदर चले जाते हैं। तो बच्चों, ये निसीम इज़ीकल सर ने जो परिवारवाद के ऊपर कहानी पोयम के रूप में जो हमारे सामने कहानी पेश की है वो वाकई बहुत ही काबिले तारीफ है। हस्बैंड वाइफ और बच्चे हर घर में होते हैं, हर बंदे की एक फीलिंग होती है और वही फीलिंग्स को इज़ीकल सर ने बाहर निकाला है। उसी फीलिंग्स को पोएम के रूप में ढाल के हम सबको बहुत ही अच्छी शिक्षा दी है कि हमें हमेशा यूनिटी, बॉन्डिंग में रहना चाहिए। बच्चा है वो अपनी बात को कह रहा है तो बड़ों को भी उस बात की फीलिंग्स, जो बच्चे की फीलिंग्स है, उसे ज़रूर महसूस करना चाहिए। हो बच्चों, आपको ये पोएम पूरी समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट पार्ट में बने रहिए बिंदु के साथ में, क्योंकि हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे क्वेश्चन आंसर्स। तब तक हार्ड मीनिंग्स को अपने अपने कॉपीज में नोट डाउन करेंगे, बार-बार पोएम को रीडिंग और राइटिंग मोड पे लाएंगे और पढ़ते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे।